हेलो होम कुक्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक साउथ इंडियन रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो मिक्स वेजिटेबल के साथ बनाई जाती है और इसे कोकोनट ग्रेवी में कुक करते हैं। इसका नाम है veg kurma. फ्रेंड्स, ये बहुत ही वर्सेटाइल डिश है। इसे आप roti, idly, dosa, राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं। इसके लिए हमें थोड़ी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, तो आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लेंगे वन कप कोकोनट और इसमें five to six soaked cashews add करेंगे। इसे मिक्सी में पीस लेंगे, थोड़ा सा वाटर ऐड करके अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट। और देखिए इस तरह से हमारा एक smooth one cup coconut paste बनके रेडी हो जाएगा। फ्रेंड्स, अब हम लेंगे आवर चॉइस ऑफ वेजिटेबल्स। मैंने यहाँ पे लिया है one cup cauliflower, one cup diced carrot, two potatoes diced, ये भी वन कप है, beans fifteen to twenty one cup and half cup peas. इन सभी वेजिटेबल्स को फ्रेंड्स हम प्रेशर कुकर में डालेंगे इस तरह से, और इसमें हाफ कप पानी ऐड करके एक विसल देंगे मीडियम फ्लेम पे। फ्रेंड्स, जब तक हमारी वेजिटेबल्स कुक हो रही हैं हम बाकी प्रिपरेशन कर लेते हैं। टेम्परिंग के लिए हम लेंगे एक तेज़पत्ता, दो इलायची, पाँच लौंग, एक दालचीनी का पीस वन इंचज़ का, एक स्टार अनीस का फ्लावर और वन टीस्पून सौंफ। उसके साथ हमने लिया है एक बड़ा अनियन जिसको पतले पतले स्लाइसेस में कट किया है, दो टमाटर उन्हें भी पतले पतले स्लाइसेस में कट किया है, जिंजर, गार्लिक और दो हरी मिर्च जिसे वर्टिकली स्लिट किया है। साथ में लिया है थ्री फोर्थ कप ऑफ पुदीना लीव्स जिसे मिंट लीव्स भी कहते हैं। फ्रेंड्स, तैयारी तो हमारी सारी हो गई, चाहे टेम्परिंग का सामान हो, चाहे वेजिटेबल्स बॉईल करना हो, कोकोनट की ग्रेवी हो। तो चलिए अब कुकिंग स्टार्ट करते हैं। कुकिंग के लिए फ्रेंड्स एक कढ़ाई में मैंने थ्री टेबल स्पून ऑयल डाला और उसे अच्छी तरह से हीट होने दिया। उसके बाद सारे टेम्परिंग के मसाले डाले हमने और उन्हें तब तक कुक किया जब तक वो स्प्लटर ना हो जाए, for around one second. One second बाद लेट्स ऐड अनियन। अनियन को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और तब तक कुक करेंगे जब तक अनियन अपना चे-, कलर चेंज ना कर ले और लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, अनियन ने अपना कलर चेंज कर लिया है। अब हम ऐड करते हैं जिंजर, गार्लिक और हरी मिर्च। उसे तकरीबन दस सेकेंड के लिए भूनेंगे। भूनने के बाद अब हम ऐड करेंगे पुदीने के पत्ते यानी कि मिंट लीव्स। मिंट लीव्स को हमें तब तक कुक करना है जब तक उनका सारा जो एक्सेस वाटर है वो इवेपोरेट ना हो जाए या एक्स्ट्रा पानी उड़ ना जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, पुदीने ने अपना सारा पानी छोड़ दिया है। इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे स्लाइस किए हुए टमाटर, उन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। इन टमेटोज़ को हमें तब तक कुक करना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए, एकदम टेंडर ना हो जाए और साइड से ऑयल ना छोड़ दें। सी फ्रेंड्स, टमाटर पक चुके हैं अच्छे से। अब हम इसमें अपना प्रिपेयर किया हुआ कोकोनट का पेस्ट ऐड करते हैं जिसे हमने मिक्सी में पीसा था, और साथ में ऐड करेंगे टू कप्स ऑफ वाटर और उसे अच्छे ढंग से मिक्स करेंगे और बॉईल देंगे।
फ्रेंड्स, जब आपने अपनी मिक्स वेजिटेबल्स कुकर में बॉईल की थी तो अगर उसका ज़्यादा एक्स्ट्रा पानी बचा है तो वो भी आप इस टाइम इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि सभी वेजिटेबल्स का फ्लेवर तो उसमें ऑलरेडी है ही। इसमें आधा चम्मच हल्दी और one and half teaspoon salt add करते हैं और इसे कम से कम दो बॉईल आने तक पकने देते हैं अच्छे ढंग से। फ्रेंड्स, करी में दो बॉइल्स आ गए हैं। इस टाइम अगर आप देखेंगे तो अभी से ही आपका किचन पुदीने की अच्छी खुशबू से फिल हो गया होगा। चलिए अब हम अपने कुक्ड वेजिटेबल्स ऐड कर लेते हैं इसमें, जो हमने प्रेशर कुक किए थे। उन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स। अगर आपको अपनी करी और ग्रेवी उसकी काफ़ी थिक लग रही है तो आप चाहें तो हाफ कप वाटर ऐड कर सकते हैं। टुवर्ड्स द एंड हम इसमें आधा चम्मच ड्राई जिंजर पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा अराउंड क्वार्टर टीस्पून गरम मसाला, और फिर हम इसे कवर करके फाइव मिनट्स के लिए पकने के लिए रखेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स और हमारी करी तब से लो फ्लेम पे कुक हो रही थी। देखिए कितने अच्छे से सारे वेजिटेबल्स ने कलर एब्जॉर्ब कर लिया है करी का। अब हमारी करी रेडी है, इसे हम फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा korma is ready to be eaten. मैंने इस पर थोड़ा सा लेमन जूस स्क्वीज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेमन जूस को ऐड और स्किप भी कर सकते हैं। इसे कोरिएंडर लीफ से या धनिए के पत्ते से गार्निश करते हैं और बस हमारा korma is ready to eat. Friends, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, इस कुरमा को हम फुल्का के साथ, पराठे के साथ, steamed rice के साथ, डोसे के साथ या idly के साथ, सबके साथ खा सकते हैं। तो इंतज़ार हो किस बात का फ्रेंड्स, फटाफट से ये रेसिपी बनाइए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली को खिलाइए। नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करिए दोस्तों। Don't forget to like, share and subscribe my page. Thank you for watching friends. Bye bye.